सरकार ने फेम-2 स्कीम के तहत मिलने वाली सब्सिडी को घटा दिया है। सब्सिडी के नए नियम आज से लागू हो गए हैं। सब्सिडी घटाने के बाद कंपनियों ने अपने इलेक्ट्रिक दोपहिया वाहनों की कीमतों में इजाफा करना शुरू कर दिया है। कंपनियों ने कीमतें दस हजार रुपए से लेकर बाईस हजार रुपए तक की रेंज में बढ़ाई हैं। इलेक्ट्रिक दोपहिया वाहनों के लिए सब्सिडी दस हजार रुपए प्रति किलोवाट घंटा होगा। पहले ये पंद्रह हजार रुपए हुआ करती थी। किन कंपनियों ने बढ़ाए, कितने दाम बढ़ाए?
शोम, एक जून से अब बाजार में मिलने वाले ई स्कूटर पर सब्सिडी खत्म हो जाएगी। सरकार करीब 15 परसेंट से 40 परसेंट तक के अलग अलग मिक्स स्तर पर सब्सिडी देती थी, जिस सब्सिडी के आधार पर ये वाहन सस्ते होते थे। अब सा, सारी प्रमुख कंपनियां ओला ने, एथर ने, मैटर ने, इन सबने अपने ई स्कूटर्स की कीमतें बढ़ा दी। जो आंकड़े मिल रहे हैं उस हिसाब से पंद्रह हज़ार से तीस हज़ार रुपये तक की कीमतें ई स्कूटर की बढ़ी हैं सब्सिडी कम होने के कारण। और आ, सब्सिडी कैप कम होने के बाद के की संभावना को देखते हुए ये भी लग रहा है कि आने वाले समय में में ई स्कूटर की बिक्री में भी कमी होगी, क्योंकि भारत का जो ई स्कूटर मार्केट है वो वैसे भी काफ़ी प्राइस सेंसिटिव मार्केट है और ईवी की सेल जो पिछले सालों में हुई थी, जो पिछले साल दिखाई दी थी, वो सब्सिडी के कारण दिखाई दी थी। अगर ई स्कूटर की कीमत एक डेढ़ लाख रुपए से ऊपर निकल जाती है तो भारत में बहुत सारे लोगों के लिए उसे खरीदना या उसे अफोर्ड करना मुश्किल हो जाएगा।